Hello guys, welcome to GF Family. आज हम लोग डिस्कस करेंगे आरसीबी वर्सेस गुजरात के बीच में जो मैच होगा उसके बारे में पूरा का पूरा एनालिसिस करेंगे। तो इसलिए हमारे पूरा वीडियो को देखिए ताकि आपको पूरा जो मैच का जो आपको अंडरस्टैंडिंग चाहिए कि मैच में क्या हो सकता है, प्लस किस प्लेयर को कब लेना है किसको नहीं लेना है, एकदम पूरा डिटेल्स एनालिसिस करेंगे हम। तो उसके जरिए आप अच्छा खासा टीम बना सकते हैं। और हमारा टेलीग्राम को आप जरूर ज्वाइन हो जाए, क्योंकि टेलीग्राम पे आप लोगों को हम पंत पिक शेयर करते हैं, टॉस के बाद जो प्लेयर हो सकता है कि ड्रीम टीम में आएगा, और आपको बहुत कम सिलेक्शन प्लेयर हम लोग आप लोगों को सिलेक्ट करके देते हैं जो आपको अच्छा खासा पॉइंट दे सकते हैं और आपको ज्ञान लीग में जी इजीली आपको ज्ञान लीग जिता सकते हैं, ठीक है। लेकिन उसको आपको थोड़ा सा कॉम्बिनेशन आपको जो हमने वीडियो में एनालिसिस करते हैं उसके हिसाब से आपको कॉम्बिनेशन आपको सही करना होगा, ठीक है, तभी आप अच्छा खासा रैंक कर सकते हैं। इवन आप ज्ञान लीग में एकदम फर्स्ट रैंक भी ला सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद हम लोग उससे पे जो पिच रिपोर्ट होता है वो भी आप लोगों को हम आसान भाषा में समझाने की कोशिश कर भाषा में समझाने की कोशिश करते हैं कि आप लोगों को जो पिच है, पिच को आपको कैसे आपको टीम बनाना चाहिए पिच के हिसाब से। देखो अभी का जो ड्रीम देखिए फैंटेसी खेलना क्या है, अगर आपको फैंटेसी खेलना है तो आपको कम से कम पिच को रेड करना आना चाहिए और पिच में क्या होगा वो आपको पता होना चाहिए। अगर बॉलर को मदद करेगा तो बॉल बॉलिंग के हिसाब से आपको टीम बनाना होगा, अगर बैलेंस पिच होगा तो बैलेंस टीम बनाना होगा, और अगर बैट्समैन को मदद करेगा तो बैट्समैन को फेवर करके टीम बनाना। क्योंकि अभी जैसे मैं अगर मान के चलूँ Dream11 का, अगर Dream11 का अगर आप टीम बनाने जाओगे तो आप एक बैट्समैन भी ले सकते हो, एक बॉलर भी ले सकते हो, एक ऑलराउंडर भी ले सकते हो। तो ये बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है अभी, ठीक है। इसीलिए आप आज अभी के लिए पिच रिपोर्ट जितना आपके लिए head to head record, venue record और मतलब प्लेयर का जो भी रिकॉर्ड है वो आपको जितना इंपॉर्टेंट है उतना ही इंपॉर्टेंट अभी पिच रिपोर्ट भी होता है। इसीलिए हम लोग बार बार बोलते हैं कि हमारा टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाए और हम लोग जो आप लोगों को पिच रिपोर्ट देते हैं, जो आपको समझाने की कोशिश करते हो, एक्चुअल जो पिच को देख के जो मेरे को जो मेरा एक्सपीरियंस है वो मैं आप लोगों को शेयर करता हूँ कि इस पिच पे ऐसा ऐसा हो सकता है। और हमारे पास पूरा ट्रैक रिकॉर्ड भी होता है पिच का, ए टू जेड हम लोग का हम लोग के पास रिकॉर्ड हो सकता है कि इससे पहले मैच हुआ था कि नहीं होता, कितना स्कोर हुआ था, तो उसके हिसाब से आप लोगों को प्रेडिक्ट करके हम लोग बता देते हैं। और उसके हिसाब से आप अगर एक आपको आइडिया मिल जाएगा तो उस आइडिया के थ्रू आप अच्छा खासा टीम बना सकते हो। तो गाइज कल के मैच में हम लोगों ने वीडियो नहीं बना पाए, एक मैच का वीडियो दिया था, लेकिन दूसरा मैच जो, जो है ना कलकत्ता का मैच था वो मैं मैच खेलने सॉरी मैच देखने गया था, तो इसीलिए हम लोग मतलब वीडियो नहीं बना पाए, मौका नहीं मिला। तो गाइज अभी हम लोग डिस्कस शुरू करते हैं और पूरा का पूरा आप लोगों को जो मैच का एकदम पूरा ये होगा, एनालिसिस होगा, मैं आप लोगों को समझा देता हूँ, ठीक है। तो गाइज विकेट कीपर सेक्शन में आप देख सकते हैं आपके लिए दो ऑप्शन है, सबसे मतलब जो ऑप्शन है दो, उसमें से सबसे बेस्ट ऑप्शन आपके लिए सहाई होगा। रावत का बैटिंग ऑर्डर कोई कंफर्म नहीं है, तो इसीलिए अगर जैसे अगर आरसीबी का टॉप ऑर्डर एक फ्लॉप जाएगा तो मे बी रावत ऑन डाउन भी बैटिंग आ सकता है या नीचे बैटिंग करने का ही ज़्यादा चांस है, क्योंकि अभी आरसीबी का जो बैटिंग ऑर्डर बैटिंग जो अभी ब्रेसवेल को खिला रहा है, इसलिए आरसीबी का बैटिंग भी बहुत जो मिडिल ऑर्डर भी वो थोड़ी थोड़ा स्ट्रॉन्ग और भी हो चुका है, ठीक है।
तो इसीलिए मुझे लगता है आज के मैच में, लेकिन रावत को आप, आपके लिए पंत पिक हो सकते हैं क्योंकि साहा हिट और मिस टाइप प्लेयर है। इस ग्राउंड पे उतना रिकॉर्ड अच्छा नहीं, जस्ट एक मैच में इसने सेंचुरी मारा था, उसके अलावा इसका उतना खास रिकॉर्ड नहीं। और रिसेंट फॉर्म भी देखिए, एक मैच में रन करते हैं, दो तीन मैच पे फ्लॉप ही चला जाते हैं। इसीलिए आप ज्ञान लीग में तो जरूर रावत के ऊपर रिस्क लीजिएगा, कुछ ना कुछ आपको पॉइंट में भी ज्ञान लीग में देखिए, ज्ञान लीग जीतने के लिए तो आपको कुछ हटके करना होगा, ठीक है। इसलिए जैसे साहा विकेट कीपर दोनों ही करेगा तो यही थोड़ा सा एडवांस मतलब आपके लिए एडवांटेज हो सकता है। आप दोनों को ट्राई कर सकते हो एक कॉम्बिनेशन में, अपने एक एक करके एक में छोड़ सकते हो और बाकी मोस्ट ऑफ द टीम में साहा को रखेंगे तो आपके लिए अच्छा होगा। और बाकी देखिए बैटिंग सेक्शन में जो पिच जो है ना, पिच के बारे में अब सबको मालूम है, चेन्नई में मैच है, सॉरी बेंगलुरु में मैच है, इसीलिए बैटिंग फ्रेंडली पिच है, एकदम 200 के आसपास रन दिख सकते हैं हम लोगों के। लेकिन जो सेकंड जो चेस करेगा उसके लिए ज़्यादा मदद करेगा, तो इसीलिए आपको क्या करना है, जो चेस करेगा उसका बैटिंग बैटिंग जो बैट्समैन होगा टॉप ऑर्डर का, उसमें ज़्यादा फोकस करना होगा और उसी में आपको कैप्टन वाइस कैप्टन करेंगे तो आपके लिए अच्छा होगा। और बाकी जो फास्ट बैट करेगा उसका आप लोग, आप अगर टॉप ऑर्डर से लेकर एकदम मिडिल ऑर्डर तक जो जो अच्छा बैट्समैन है उसमें से आपको, अगर आपने सोचे एक टॉप ऑर्डर फ्लॉप कर दिया और आपने मिडिल ऑर्डर का बैट्समैन एक ले लिया और तो आपको अच्छा खासा रैंक मिल सकता है। लेकिन टॉप ऑर्डर भी चलने का, दोनों टीम का टॉप ऑर्डर भी चलने का चांस है। आज के मैच में आपको क्या करना है, बॉलर सेक्शन और ऑलराउंडर ऑलराउंडर सेक्शन में आपको रोटेट करना होगा, ठीक है। अगर बॉलर और ऑलराउंडर सेक्शन में आप रोटेट करेंगे तो आज के मैच में आपके लिए अच्छा खासा रैंक होगा। लेकिन बैटिंग सेक्शन बैटिंग सेक्शन में ज़्यादा रोटेट मत करिएगा, जो जो प्लेयर मस्ट पिक है उसको अपने टीम में रखिएगा, क्योंकि मोस्ट ऑफ द जो जो प्लेयर मेन प्लेयर है वो ड्रीम टीम में रहने का चांस है। और फिर भी अगर आपको किसी को रिस्क लेना है तो डुप्लेसी को आप सेकंड बैट पे जरूर छोड़ने का रिस्क ले सकते हो, विराट कोहली को फर्स्ट बैट पे छोड़ने का रिस्क ले सकते हो, गिल को आप फर्स्ट बैट पे छोड़ने का रिस्क ले सकते हो। प्लस इसका, गिल का इस ग्राउंड पे उतना खास रिकॉर्ड नहीं, लेकिन एक बात है कि वो वो बहुत पुराना रिकॉर्ड है गिल का, ठीक है। तो इसीलिए मैं बट मैं आशा करता हूँ अभी इसका जो फॉर्म है प्लस अभी जो इसका मतलब पहले क्या बैटिंग ऑर्डर भी बहुत नीचे होता था, बट अभी वो टॉप वो टॉप ऑर्डर में बैटिंग करता है, इसीलिए रन मारने का चांस है और टीम टीम में आने का चांस है। लेकिन सेकंड बैट करेगा तब तो आपके टीम में मस्ट पिक होगा। फास्ट बैट करेगा तो मैंने जैसे बोला आपको कोहली को छोड़ सकते हो अगर आपको छोड़ना है। बाकी तो टॉप ऑर्डर दोनों टीम का टॉप ऑर्डर इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है, पिच के हिसाब से। गिल भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, डुप्लेसी भी इंपॉर्टेंट रहेगा, विराट कोहली भी रहेगा, और आपके लिए अगर सुदर्शन खेलता है तो सुदर्शन भी अच्छा पिक होगा आपके लिए, क्योंकि कुछ ना कुछ पॉइंट देके जाएगा। डेविड मिलर को अगर आप लेना चाहते हैं तो सुदर्शन या डेविड मिलर दोनों में से एक को ट्राई करेगा, या आप दोनों को भी ट्राई कर सकते हैं। कब ट्राई करना, अगर आपने साहा और पांड्या में से एक को ड्रॉप करेंगे तभी ट्राई करना, ठीक है। फिर लामरोर लामरोर है बैट्समैन से, बैटिंग सेक्शन में, लामरोर को आप अगर आपको ट्राई करना है तो जैसे मैंने बोला आपको टॉप ऑर्डर में से किसी को ड्रॉप करना तभी आप ट्राई करना, अदरवाइज बहुत कम, मतलब रिस्की पिक हो जाएगा। क्योंकि देखिए एक प्रॉब्लम है आरसीबी का बैटिंग ऑर्डर में, कोई फिक्स नहीं है कब कब कहाँ बैटिंग करेगा। लेकिन जो जो फिक्स बैट्समैन मतलब फिक्स है वो डुप्लेसी का, कोहली का और मैक्सवेल का, इन तीनों का फिक्स है, बाकी किसी का कोई फिक्स नहीं है, इसीलिए थोड़ा सा कन्फ्यूजन वाला बैटिंग होता है। बाकी अगर आपको तुक्का मारना है किसी प्लेयर के ऊपर तो जैसे आप लामरोड को ले सकते हो, तो जैसे मैंने आप लोगों को कंडीशन बोला कोहली को आप छोड़ सकते हो। अगर आपको छोड़ना है किसी भी टीम में तो कोहली को फास्ट बैट पे ही छोड़ना है, अगर सेकंड बैट करेगा तब तो आपके टीम में मस्ट पिक होगा। अगर आपको छोड़ने का मन है कोहली को तो फास्ट बैट पे ही छोड़िएगा, ठीक है, अदर मत छोड़िएगा। लेकिन मोस्ट ऑफ द टीम में ही आपका रहेगा, एक दो टीम में रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि बे देखिए बहुत आप सिलेक्शन देख सकते हैं 91, 93, 95, एक भी फ्लॉप चला गया तो आप सोच सकते हो नाइन्टी वन परसेंट या नाइन्टी परसेंट लोगों से आपका कंपटीशन छूट जाएगा और जस्ट आपके लिए टेन परसेंट लोग आप मतलब आप लोग कंपटीशन करो, टेन परसेंट आपके लिए कंपटीशन बना। अगर आपका कॉम्बिनेशन सही बैठ गया है तो आप आराम से टॉप टेन रैंक कर सकते हो, इवन जीएल भी जीत सकते हो, ठीक है। तो इस पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। बाकी तियोतिया है, अगर आप लेना चाहते हो तो ग्रैंड लीग लीजिए, ग्रैंड लीग में ले सकते हैं। अगर टॉप ऑर्डर फ्लॉप करेंगे तभी भी ट्राई करेगा ना, अदरवाइज बहुत ज़्यादा रिस्की पिक हो जाएगा, ठीक है। ग्लेन मैक्सवेल आज के मैच में आपके लिए मस्ट पिक होगा, चाहे फास्ट बैट करे सेकंड बैट में। पिछले मैच में आप लोगों को क्या बोला था मैं, अगर सेकंड बैट करेगा तो इसको छोड़ दीजिएगा, आप देख सकते हैं ड्रीम टीम में नहीं था। तो ऐसे ही जो मैं आप लोगों को इसीलिए बार बार बोलता हूँ हमारा वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि आपको किस प्लेयर के बारे में क्या मैं बोलूँगा ना, जो मैं आपको बोलूँगा उसको आपको ठीक से एनालिसिस करना है और उसके बाद आपको जो मैच के हिसाब से टॉस होगा उसके हिसाब से आपको पिक करना है। आप इसको नोट भी करके रख सकते हो, जो मैं बोलता हूँ उसको आप नोट करके रखिएगा, आपके लिए काम आ सकता है, ठीक है। बाकी हार्दिक पांड्या का रिकॉर्ड बहुत ही अच्छा है इस ग्राउंड पे, हेड टू हेड भी रिकॉर्ड भी अच्छा है, बट प्रॉब्लम यही है कि इसका बॉलिंग करने का कोई चांस नहीं है, बट टॉप ऑर्डर में बैटिंग करे, इसीलिए जो पिच का कंडीशन है उसके हिसाब से आपके टीम में प्लस जो रिकॉर्ड है उसके उसके हिसाब से चाहे फास्ट बैट करे या सेकंड बैट करे आपके टीम में मस्ट पिक होगा। ड्रीम टीम में रहने का चांस है। अगर बॉल करेगा तो कैप्टन में भी कैप्टन वाइस कैप्टन भी हो सकते हैं, बट मुझे लगता है बॉलिंग करने का कोई रिस्क नहीं लेगा, क्योंकि ये जो मैच है ऑलरेडी तो जीटी क्वालिफाई कर चुके हैं, तो इतना उनके लिए उतना वैल्यूएबल मैच नहीं है। तो इसीलिए क्या है ये लोग एक्सपीरियंस भी कर सकते हैं आज के मैच में, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर को ड्रॉप भी कर सकता है, जो इंपॉर्टेंट प्लेयर होगा उसको ड्रॉप भी कर सकते हैं, मतलब ड्रॉप भी हो सकता है। बाकी देखा जाएगा टॉस के हिसाब से। और एक और बात मैं बोलना चाहता हूँ, जैसे किसी भी प्लेयर को हम अगर बोलते हैं ना फ्लॉप के बारे में या लेने के बारे में, तो देखिए जैसे उस दिन मैंने बोला था आप लोगों का हैदराबाद का और आरसीबी का मैच में मैंने क्या बोला था, आरसीबी का टॉप ऑर्डर एक फ्लॉप जा सकता है, बट जॉनसन विकेट ले सकते हैं, जॉनसन को विकेट मिल सकते हैं, बट जॉनसन उस मैच में नहीं खेला, तो एक एकदम क्लियर कट बात है, अब आरसीबी का टॉप ऑर्डर चलने वाला है, लेकिन फिर भी एक विकेट मतलब ड्रॉ कैच ड्रॉप हो गया था, आ, कम से कम चार या पाँच रन में फफ डुप्लेसी का कैच मिस हो गया था। अदरवाइज देखिए एक, एक, एक जो टॉप ऑर्डर बैट्समैन है वो फ्लॉप चला जाता। तो ऐसे आपको कहना लॉजिकल थोड़ा सा थिंकिंग रखना होगा, तभी आप टीम क्रिएट करेंगे तो आपको भी क्लियरिटी रहेगा आपके अंदर। और अपने इमोशन को बार बार मैं बोलता हूँ एवरी वीडियो में कि अपने इमोशन को कंट्रोल करिएगा। ऑलराउंडर और बॉलिंग सेक्शन में, बैटिंग सेक्शन में सबसे इंपॉर्टेंट है आपको ऑलराउंडर में अभी का जो ड्रीम इलेवन का, ड्रीम इलेवन का प्लस आपको जो आईपीएल का न्यू जो मतलब इंपैक्ट प्लेयर के रूल की वजह से ऑलराउंडर का उतना अभी ये मेहत मतलब इंपॉर्टेंस नहीं है। इसीलिए क्या है, आपको ऑलराउंडर के ऊपर रोटेट करना होगा। कभी भी आप मस्ट पिक मत करिएगा ऑलराउंडर को, जब वो मस्ट पिक होगा मैं आपको बोल देता हूँ वीडियो में, जैसे मैक-, मैक्सवेल आज के मैच में मस्ट पिक करेगा, पांड्या को भी आज के मैच में मस्ट पिक, मस्ट पिक करेगा। ब्रेसवेल को थोड़ा सा मे बी रिस्की हो सकता है, बट क्या है ना, ये इस, ये जब भी बॉल करते हैं एक दो विकेट लेके जाता है। और मुझे लगता है आज के मैच में टॉप ऑर्डर में भी बैटिंग कर सकते हैं, कम से कम थ्री या फोर डाउन, क्योंकि आरसीबी का सब प्लेयर आपके लिए आज के मैच में इंपॉर्टेंट रहेगा। क्योंकि और एक और बात, आरसीबी क्या है ना, बहुत प्रेशर मैच है आरसीबी के लिए। तो देखिए एक, एक और भी बात हो सकती है कि आरसीबी बुरी तरीके से हार भी सकते हैं, प्रेशर मैच है तो मे बी प्रेशर हैंडल ना कर पाए, इसीलिए टॉप ऑर्डर भी कोलैप्स हो सकता है या आरसीबी हार भी सकते थे। इसीलिए आपको क्या करना होगा, थोड़ा सा हटके भी टीम बनाइएगा तो फिर आपके लिए अच्छा होगा, ठीक है। जैसे ब्रेसवेल होगा जो नीचे और टोटो, नी, नीचे बैटिंग करते हैं, इन, इन लोगों को कैप्टन भी मारिएगा ग्रैंड लीग में। इवन स्मॉल लीग में रिस्क, स्मॉल लीग में तो मस्ट पिक होगा, बाकी ग्रैंड लीग में जरूर इन लोगों को कैप्टन मारिएगा, ठीक है। लेकिन आपको कब कैप्टन मारना है, जैसे अपने मैक्सवेल को, डुप्लेसी को और विराट कोहली को, इन तीनों में से दो को कम से कम ड्रॉप कर दीजिएगा ना। बैटिंग में अगर आपको कैप्टन, बॉलिंग में तो कम से मे बी एक ग्राउंड पे एक दो विकेट ही मिलेगा, कैप्टन नहीं होगा। बट बैटिंग से मैं सोचिए कि बैटिंग में पॉइंट देकर आपको कैप्टन हो सकते हैं, तो मैक्सवेल और डुप्लेसी और कोहली इन तीनों में से अगर आप ड्रॉप करेंगे किसी को, दो को या एक को, तभी कैप्टन वाइस कैप्टन करिएगा, ठीक है। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन में अगर आप किसी को लेना चाहते हैं तो जरूर ले सकते हैं, बाकी मुझे उतना कुछ कोई खास पिक नहीं लग रहा है। अगर आप लेना चाहते हैं तो सानाका को भी ले सकते हो, शाहबाज को भी ले सकते हो, बट शाहबाज का इतना खास मुझे नहीं लग रहा है इस मैच में अपॉर्चुनिटी मिलेगा इसको। सानाका को आप जरूर ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, जैसे अपने साहा और पंड्या का रिकॉर्ड अच्छा है, इस मैच पे चलने का चांस है। और मतलब टॉप ऑर्डर में किसी को ड्रॉप करे, दो प्लेयर कम से कम ड्रॉप कर रहे हो तभी उस टीम में ट्राई करना, ठीक है। जैसे गिल का भी रिकॉर्ड खराब है, साहा का भी रिकॉर्ड खराब है, इसीलिए आप अगर दोनों को ड्रॉप कर रहे हो तो क्या है ना, आपको उस टीम में आपको सानाका टीम में होना चाहिए, ठीक है। बाकी बॉलिंग सेक्शन में मस्ट पिक आपके लिए आपके लिए राशिद खान होगा। बाकी आपको सब बॉलर को रोटेट करना होगा, सामी को भी आपको रोटेट करना होगा, खास करके सामी को अगर आप कब रख सकते हो, अगर फास्ट बॉल करें तब तो आपके टीम में जरूर इसको रख सकते हैं। बाकी मैंने क्या बोला आपको, एवरी बॉलर आपके लिए आज के रोटेट रोटेट कर सकते हो आपको, जैसे सामी को भी रोटेट करना है आपको, सिराज को भी रोटेट करना, बट मैं कंडीशन समझा देता हूँ कब आपको मोस्ट ऑफ द टीम में रखना है कब नहीं रखना है, ठीक है। सामी को जैसे आपको टीम में अगर रखना है मोस्ट ऑफ द टीम में तो फास्ट बॉल पर ही रखिएगा, सेकंड बॉल पे आप जरूर इसको ड्रॉप करिए, मतलब ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हैं। स्मॉल लीग में देखिए, स्मॉल लीग में आपके लिए तो मस्ट पिक होगा सिराज, सामी, राशिद खान। और सिराज को छोड़ के अगर आप पंत पिक आपको लेना है तो आप मोहित शर्मा को जरूर ले सकते हैं ग्रैंड लीग में, ठीक है। स्मॉल लीग में भी आपके लिए पंत पिक हो सकता है, लेकिन सेकंड बॉल पे, फास्ट बॉल पे नहीं। तो गाइज देखिए, और सिराज को अगर आपको अपने टीम में मस्ट पिक करना, मतलब सोचो हर एक टीम में आपको मस्ट पिक करना है तो सेकंड बॉल पे ही मस्ट पिक करिएगा, फास्ट बॉल पे आप जरूर इसको छोड़ने का रिस्क ले सकते हैं। स्मॉल लीग में भी थोड़ा सा रिस्क, स्मॉल लीग में रिस्की हो जाएगा, बाकी ग्रैंड लीग में तो जरूर रिस्क लीजिएगा, ठीक है। जैसे मैंने बोला आपको बॉलिंग सेक्शन में आपको रोटेट करना है, मोहित शर्मा को आप फास्ट सेकंड बॉल पे जरूर अपने ग्रैंड लीग टीम में ट्राई करिएगा, आपके लिए पंत पिक होगा, फास्ट बॉल पे आप जरूर छोड़ सकते हैं। ओवेन पार्नेल को आपको ले, क्योंकि ये देखिए ये जो बॉलर है ना, कभी भी किसी भी मैच में दो तीन विकेट लेके जा सकता है और कभी भी बहुत पीटेगा, इतना पीटेगा कि आपको माइनस पॉइंट भी देके जाएगा, ठीक है।
तो इसीलिए अभी तक इसका जो ट्रेंड है, मैंने जितना मेरा एक्सपीरियंस है, मैंने जितना देखा है, सेकंड बॉल पे ही ज़्यादा अच्छा करते हैं as compare to fast ball. तो जैसे आरसीबी सेकंड बॉल कर रहे हैं और आरसीबी ने कम से कम 200 के आसपास रन मार दिया, तो मे बी इसको विकेट, एक दो विकेट मिलने का चांस रहेगा। तब बॉलिंग क्या है ना, प्रेशर में तब विकेट भी गिरने का चांस रहेगा। तो इसीलिए आप जरूर इसको पार्नेल को आप अपने टीम में रखिएगा, सेकंड बॉल पे रखने की कोशिश करिएगा, फास्ट बॉल पे आप जरूर छोड़ सकते हैं। हर्षल पटेल फॉर्म बहुत घटिया चल रहा है, अगर आप लेना चाहते हैं तो फास्ट बॉल पे ही ट्राई करिएगा। बाकी रिकॉर्ड तो बहुत ख़राब है, अगर आप लेना चाहते हैं तो फास्ट बॉल पे रखने की कोशिश कर सकते हैं, बाकी अपने टीम में जो आग बाँध के छोड़ दीजिएगा। नूर अहमद आपके लिए पंत पिक हो सकता है, क्योंकि आ, स्पिन बॉल मतलब ये राशिद खान जैसा बॉलर है और एक दो विकेट लेके जा सकता है, ठीक है। बट क्या है ना, पिच के पिच वगैरह मैंने जैसे बोला आपको, हर एक बॉलर को आपको रोटेट करना होगा, ऐसा नहीं कि आपको मस्ट पिक करना होगा। जैसे राशिद खान को छोड़ के आपको जो भी बॉलिंग सेक्शन में है प्लस ऑलराउंडर सेक्शन में, जैसे मैंने आपको मस्ट पिक बोल दिया, उसको छोड़ के आप रोटेट करिएगा ज्ञान लीग में। आप सोचिए, मतलब रोटेट करते करते अगर आपका कॉम्बिनेशन सही बैठ गया ना, तो आप अच्छा खासा रैंक कर सकते हैं। इसीलिए मस्ट पिक मत करिएगा किसी भी बॉलर को, जैसे कंडीशन मैंने समझा दिया उसके हिसाब से आप रोटेट करिएगा, ठीक है। एन अहमद को आप जरूर जिसमें जीटी को फेवर करें उसमें जरूर ट्राई कर सकते हैं। और जैसे आपने मोहम्मद शमी को भी ड्रॉप कर दिया, उस टीम में आप एन अहमद को ट्राई कर सकते हो, क्योंकि मिडिल ऑर्डर आरसीबी का बहुत वीक है। तो सोचिए मिडिल ऑर्डर में एक दो विकेट मिलेगा, जैसे आपने डुप्लेसी या कोहली मिडिल ऑर्डर में आउट हो गया, राशिद खान ने एक विकेट ले लिया और एन अहमद ने एक विकेट लिया, तब इसको क्या एन अहमद को एक और एक दो विकेट मिलने का चांस रहेगा, ठीक है। तो इस पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, आपके लिए पंत पिक हो सकता है एन अहमद। सेवन परसेंट लोग लेके जा रहे हैं। करण शर्मा का रिकॉर्ड बहुत ही अच्छा है इस ग्राउंड पे, इसको आज, आज, आज के मैच में आपके लिए पंत पिक हो सकता है, आप इसको जरूर ज्ञान लीग में अपने ज्ञान लीग में जरूर ट्राई करेगा। चार परसेंट लोग लेके जा रहे हैं, ठीक है। बाकी उतना कोई खास पिक नहीं है, अगर आप किसी को लेना चाहते हैं, जैसे दयाल को अभी फिर से मौका मिला है, अगर आप लेना चाहते हैं दयाल को तो फास्ट बॉल पे ही ट्राई करिएगा, सेकंड बॉल पे रिस्की हो जाएगा, ठीक है। तो गाइस मैं आशा करता हूँ आप लोगों को हमारा एनालिसिस अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो फिर जरूर हमारा वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करिए, ताकि आप लोग हमारे साथ बने रहिए और हमारे जो चैनल है उस पर ज्वाइन होकर हमारे साथ बने रहिए, क्योंकि आप लोगों को जो हम लोग इन्फॉर्मेशन देते वो कहीं और आपको नहीं मिलेगा और हम लोग कोशिश करते हैं आप लोगों को कुछ ना कुछ सिखाने की, और जो आप लोगों को सिखाएंगे वो आपको आगे काम आएगा। तो गाइस इसीलिए हमारे साथ बने रहिए और हमारे साथ लॉन्ग टाइम बने रहिए। ऐसा नहीं कि एक मैच अगर प्रिडिक्शन सही नहीं आया, सही नहीं आया तो मतलब आपको लगेगा कि भाई कैसा, तो ऐसा नहीं है भाई, कोई भी हंड्रेड परसेंट प्रेडिक्ट नहीं कर सकते, बट GF Family जो है ना आपके लिए eighty to ninety percent correct prediction करते हैं, ठीक है। Eighty to ninety percent every match में हम लोग एटी टू नाइन्टी परसेंट आप लोगों को करेक्ट प्रेडिक्शन करके देते हैं कि ये, ये हो सकता है और ऐसा प्लेयर को ऐसे ऐसा कंडीशन में आप ट्राई कर सकते हो। तो ये जो मैंने बोला ये आप नोट करके आप अच्छा खासा टीम बना सकते हो। तो गाइस अगर आपको अच्छा लगा तो जरूर लाइक करना हमारा वीडियो को और कमेंट सेक्शन में भी बताना कि हमारा वीडियो कैसा आपको लगता है और आपको कैसा अपग्रेड वीडियो चाहिए कि किस हिसाब से हम लोग बनाएंगे, तो फिर आपको और भी अच्छा आपके लिए सुविधा हो, सुविधा अच्छा मतलब आपके लिए हेल्पफुल होगा, ठीक है। तो गाइज अभी मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।